कि यूटीब चैनल स्टमपनॉकिंग आज हम वापस आए एक नई बहुत ही अमेजिंग और प्रेजी वीडियो के साथ आज यह वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे इंडिया इंडिया फुट्वेर इंडस्ट्री को ग्लोबली रिप्रेसेंट करता है जब मैं बात करता हूं इस ब्रेंड ने इंडिया की पैचान बना रखी है और जैसे कि आप समझ चुके होगे अवी तक आज हम बात करने वाले हैं रेटेप शूस की बहुत सारे दोस्तों नहीं कमेंट में मैसेज़ें से भूला था कि रेटेप के स्वीकर्स और रेटेप के शूस के बारे बात कर मैंने और मेरी टीम ने ओनलान रिसर्च किया और उसके बाद जो हमें सबसे बड़ी अलागे हमने तीन बेर शूस को ऊपन करेंगे इनका रिई देंगे तो आप बताएंगे हमें फोने यह कैसे लगे रस 03681 जब हम बात करते हैं तो यह 6900 रूपीज का है और सबसे ची बात यह है कि यह शू हमें 80% करते हैं सबसे पहले बात करते हैं जो के फस्त लुक की बात करते हैं तो पहुत ही प्यारा यह देखने में बनागर एक स्पोर्ट शूटेस आप से देखें तो इस वेरी ब्यूटिफु चुप और साथी साथ जब इसका ओर लुक है काफी साथ है यह शू सिर्फ पर रणिंग के लिए यूज नहीं करेंगे इसको आप ऐसा लाइश लिए बहुत प्यारा शू लगा तो सबसे बात करते हैं इस शू के अपर के बारे में तो बहुत ही प्यारा लगा काफी कमफरेबल है सीमलेस है कहीं पर में मेरें को को स्टिचिंग दिख है जो कि इस शू के डिरोबिलिटी को काफी जादा बढ़ाने वाला है और एक प्यारा लुक भी दे रहे हैं तो इन्होंने अगें हील काउंटर दिया आपा है जो आपके रणिंग के आपको सपोर्ट करेंगा पुल टैब जैसा कि हम जानते बहुत सारे राइंग शूज मे के साथ है बेसिक लेसिक स्टाइलिस में शू में इन्सोल की बात करते हैं तो अच्छा कुशंट इन्सोल है तो ओवरॉल अपर इट इस बेरी गूड और मेरे को एक रणिंग शूग है इस शू के कुश्टिंग सिस्टम की जो की होता है मिट सोल जो आपके शूटर ओवरॉ एक अच्छे डिजाइन के साथ है सबसे ची बात है कि इसका डिजाइन वाग क्या रहे है यूजली होता क्या है इवा मिट सोल जो आता है वो बिल्कुल बेसिक दे देते है इसमें इवा अच्छे तरीके से दिया हुए और काफी कुशंट है तो आप इसे बहुत साई लोग को कंफीज हो रहे होगे कि बार-बार इवा इवा करता हूं तो इवा एक रबर का टाइप होता है जो एक बेसिक मोल्ड होता है जिसे की शू का मिट सोल डिजाइन किया राता है इवा की फुल फॉर्म होती है एथायल विनाइल एसिटेट तो यह कुशन यह की रबर का लिए हां पे इस अच्छी चीज का है आपका शू का वेट लाइट हो जाता है जब वेट की बात करते हैं तो यह जो की एक डीसे बेट है और जब आम बात करना था कि यह फाइदा क्या है इससे तो पोर-फुट और हीलेगा यह फाइदा ही होता है कि इस शू का ट्रेक्शन अच्छा है इस शू की डिरेबिलिटी अच्छी रहने वाली है यह जूता आपका घिसे गानी आप जिता भी रनिंग करोंगे अच्छी ग्रिप आपको प्रवाइड करने वाला है तो ओवरल इस शू के लुक के हिसाब से जब मैं बात करते हूं से बहुत अच्छी डील है और इंडियन स्टैंटर के इसाब से कोई दूसरा ब्रैंड इतना अच्छा शू इसने कंप्राइस बना रहा है तो दोस्तों हमारा अगला शू है रेट टेप मेंस शू है स्टीकर के डिए शू है शू का नाम है रसल 0212 इस शू का MRP की बात करते तो 5700 रूपीस का है और य शू है बहुत ही प्यारा बहुत ही अमेजिंग स्टीकर है और जो बना को था है 1700 के इसाब से लुक बहुत यह अच्छा लगा इसका पूरा के पूरा सिंथेटिक लेदर से बनाया गया है बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें यह स्टिचिंग और यह जो अलग अलग कट आउट दे रखें तो इससे कह से लुक बहुत ही जादा इन्हेंस हुआ और बहुत ही प्रीमियम कडिगरी का शू लग रहा है शू के जब हम यह फोर फूट वाला जो यह वाला जो एरिया होता है यह साइड का इरिया होता है इसमें परफुरेश के लिए होता है आपके पेरों को स्वेट रखने वाले और एक शू में बहुत युनीक चीज में को देखने में लिए जो अभी तक I don't think कि मैंने किसी दूसर शू में देखिए वह एक इसमें कुछ ट्रांस्पेरिंट टाइप का इन्होंने साइड में डिया है यह आप इस तरीका से प्लेश है तो आप देखो साइड में बहुत ही प्यारा तरीका से उनने रेट टेप लिखावा बहुत बोल्ड नहीं है बैक साइड में रेट टेप का जो यह एक्स्क्लूसिब लोग है वह इंबॉस कर रखा है यह भी बहुत ज्यादा हाइड है अच्छी ची उन्सल्य के शू कॉलर इतने जादा कुशन नहीं होते है तो शू कॉलर इसका बहुत बड़ी है इंसल ठीक है बाहत जादा कुशन नहीं बड़ेक के साँब से जितना अच्छ ँल होना चाहिए वह है बात करते हैं इस शू के आउट्शोल की पूरा को पूरा for the rubber का कि आप सब जानते हैं कि इस स्टाइल के जो स्टीकर होते हैं उनका वेट होता ही है उनके लिए बहुत ही प्यारा शू है इसका लुप डिजाइन काफी ट्रेंडी है और यह आइकॉनिक स्टाइल है जो आप बहुत तरे ब्रैंग्स आपने देखा हुगा कि अरा स्टाइल और यह हर आउट्पिट के साथ अच्छा लगने वाले है तो बढ़ते हैं अपने लास्ट शू की तरफ जो कि यह रेट टेप का स्नीकर के डिए शू के नाम की बात किरते हैं तो इसका नाम है RS 02773 MRP हम बात करते हैं तो 6900 रुपी इसका है और यह आफ्टर 70% डिसकाउंट तो आफ्टर 70% डिसकाउंट यह अप्रोक्सिवेटी टुथाउंट इसकाउंट में पड़ा है तो हम बढ़ते इस शू के फस्स लुक की तरफ जैसे कि हम इस शू का फस्स लुक देखते हैं तो बहुत ही अच्छा बहुत ही क्लासिक तरीके का इक शू है इस शू से पेको अपना फेवरेट नाइकी एरमक्स 90 की याद आती है उससे काफी जाधा इंस्पाइड है बहुत लाइट वेट शू है यूजल यह वाले जो शू होते हैं काफी जाधा वेटे होते है तो इसका वेट करने के पदा चलता है कि इसका वेट सिर्फ और सिर्फ 308 ग्राम है जो क आपकी साथ पूरे शू में बहुत ही प्रीमिम तरीके से स्टिचिंग करी गई है एक अच्छे तरीके से डिजाइनिंग करी गई है और बात जब हम करते हैं इसके शू कॉलर की तो इसमें कुश्णिक मेरे को बहुत ज्यादा दो नहीं है बट ठीक है एक स्नीकर के साब से कि अनुश्णिक एनफ होती है तो यह तो इस चू का अपर ता इसमें सबसे प्यारी चीज जो मेरे को शू में लगी है वह है इसका इंसोल में मेमोरी फॉर्म सिस्टम के साथ दिया है यह जैसे कि आपने से बहुत साही लोग जानते है कि मेमोरी फॉर्म अभी का सबसे बढ अपर में मेरे को बहुत अच्छी चीज लगी इसकी ब्रेंडिंग यूजली होता गया कि जो कलर होता है ब्रेंडिंग कंट्रास्ट में दूसरे कलर से साथ दे जाती है पर इसमेना कलर बहुत प्यारे दरीके से दियावा है आप देख सकते है रेट टेप जो लिखावा है अपने हील काउंटर पे या इनके शुटंग पे यह बहुत जादा हाइलाइट ही जो कि एक मेरे को डिसेंट स्टाइल लगता है साथी साथ इसका जो लोगो है ब्रेंडिंग वहां पे हमारा ब्रेंडिंग भी इसकी लेटर साइड में दीग है जो की बहुत अच्छी लगी अपने मेर को बात करते हैं इस शू में इनोंने को इस टेकनलोजी उस कर दिया है जैसे मैंने आपको बता है नाएक की एस नाम दिया है एर प्लस जो कि एक एर कैप्सुल दे दिया एल एरिया में इसकी सबसे चीज चीज क्या कि जब आपका पूरी बॉडी का वेट जो हील तो यह हो गया इसकी टेकनोलोजी मिट्सोल की बात करते तो अगें इस चुमें भी इवा यूस किया गया है जो बहुत लाइट बहुत जादा कुशंड है आप दोनों साइट से सपोर्ट के लिए इनों ने भी डिजाइन किया वा है आउट सोल की बात करते हैं तो आउट सोल यह बहुत बढ़िया फ्लेक्सिबल ग्रूफ दे रखे हैं और इसका जो आउट सोल का पैटन है यह काफी अच्छा एंटी स्कृट होने वाला है और जहां तक मैं इसको टच और फील करके देख रहा हूं तो यह दिरेबिलिटी भी इसकी बहुत बढ़े रहने वाली है तो है वोब यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी जैसे कि आप देख सकते हैं तीनों श्यूज आपके सामने हैं आज आपके लिए एक टास्क है क कमेंट सेक्शन में बताएं इन तीनों में से आपको सबसे अच्छा स्नीकर कौन से लगा, सबसे अच्छा शू कौन से लगा, अगर इन में से कोई सब इशू आपको पसंद आया तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके आप उसे पचेस कर सकते हैं, और ये वीडियो अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करें, उन्हें भी पता चलना चाहिए कि इंडियन ब्राइंड के टॉप सेलिंग स्टाइल्स, हुज डिसकाउंट में कौन-कौन से एवलेबल हैं, दोस्तों अपना प्यार हमें कमेंट में दिखाएं, हमारी वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया, तो प् झाल